दोस्तों आज के इस वीडियो को देखने के बाद आप बड़ी ही आसानी से किसी भी गाने की ringtone बना सकते हैं गाना चाहे पुराना हो या फिर नया हो आप जहां से चाहें वहाँ से उस गाने को कट कर सकते हैं और ringtone बना सकते हैं तो फ्रेंट्स जाधा देना करती हुए चलिए जान लेते हैं कि किसी भी गाने की रिंग टॉन हम अपने मुवाइल से कैसे बना सकते हैं नमस्कार दोस्तों मैं हूं सैलिंद प्रताप सिंग आप देख रहे हैं हैल्प की दुनिया फ्रेंट्स वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें साथ में मारी चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो दोस्तों हमें अपने मुवाइल से किसी भी गाने की रिंग टॉन बनाने के लिए सबसे पहले अपने मुवाइल के प्ले स्टोर में जाना होगा प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद फ्रेंट्स प्ले स्टोर के सर्च बॉक्स में हमें टाइप करना है MP3 कटर जैसा कि यहां पर आप देख सकते हैं इसे सर्च कर देना है search करने के बाद friends यहाँ पर बहुत सारे application आ जाते हैं लेकिन यह वाला application हमें यहाँ पर install करना है दूसरा वाला इस application को आप देख सकते हैं तो friends जब इसे install आप कर लें तो इसे open करना है तो चलिए हम open पर click करके इसे open कर लेते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां open हो रहा है जब यहां open हो जाता है तो इसका interface हमारे सामने कुछ इस प्रकार से आ जाता है उपर आपको बहुत सारे tab मिल जाते हैं लेकिन यहां पर हमें काम है MP3 cutter से यहां पर पहला वाला जो option है चलिए इस पर tab करके हम इसे allow कर देते है हैं यहां पर allow करने के बाद friends एक बार फिर से नीचे allow करेंगे हम allow करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं उपर लिखा हुआ है recent added यानि कि जो अभी हमने last time MP3 जो है वो download किये हैं वो सभी गाने यहां पर आ जाते हैं यदि आप और दूसरे folder से गाने को यहां पर लाना है तो चलिए यहां पर मैं recent added से ही एक गाने की ringtone आपको cut करके दिखा देता हूं कैसे आपको इसे use करना है तो चलिए मैं MP3 cutter पर click करता हूं click करने के बाद हमारे recent songs हमारे सामने आ चुके हैं तो चलिए यहां पर मैं देख सकते हैं यहां पर 6 song डला हुआ है दूसरे number पर मैं इसको tap कर देता हूं tap करने के बाद यहां पर यह है load हो जाता है तो यहां पर यह है load हो चुका है अब यहां पर आपको दो option मिल जाते हैं एक ये वाला और दूसरा ये वाला ये end का है और ये ये वाला start का है ये वाला और ये वाला end का है तो friends आपको जहां से ringtone start करनी है इस इसे बहाँ पे set कर देना है, आप गाने को पिले करके भी सुन सकते हैं, तो पहले यहाँ पर मैं आवाज कम कर देता हूं, और इसे इस परिकार से यहाँ पर set कर देता हूं, जो गाना आपने यहाँ पर add किया है, उसे आपने सुना तो होगा ही, लेकिन यहाँ पर चलिए मैं इस तरह से set कर देता हूँ और गाना पिले करके आपको दिखा देता हूँ उससे पहले friends मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर आपको start का time मिल जाता है और यहाँ पर end का time मिल जाता है यदि यहाँ पर जो आपने यह selection किया है इसमें थोड़ा कम जादा करना है तो इसमें आपको plus minus के option मिल जाते हैं उसके throw आप समय घटा और बढ़ा सकते हैं तो चलिए यहाँ पर मैं गाने को पिले करके सुन लेता हूँ जो अभी हमने ringtone select की है यहाँ पर आप उसका time भी देख सकते हैं 31 second की यह noon जो है वो बन रही है तो चलिए हम इसे पिले कर लेते हैं तो यहाँ पर हमने गाने को जो है वो select कर लिया है जितना गाना हमें जो है वो cut करना है ringtone बनाने के लिए उसके बाद friends end में भी आप इस तरह से इसको set कर सकते हैं तो चलिए यहाँ पर मैं इस तरह से set कर देता हूँ और यहाँ पर दीए 26 second की यह ringtone बन रही है उसके बाद friends आपको करना क्या है उपर आपको यहाँ पर एक good का निसान मिल जाएगा तो इस पर आपको click करना है जैसे ही आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर यह detail हमारे सामने आ जाती है तो यहाँ पर जैसा है बैसा ही रहने दें यदि आपको volume कम या ज़्यादा करना है तो यहाँ से volume कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं तो चलिए यहाँ पर मैं normal ही रहने देता हूँ 100% और friends यहाँ पर option मिल जाते हैं दो cancel और convert का तो convert पर हमें click कर देना है और friends यदि आप इस ringtone को कोई नाम देना चाहते हैं यहाँ पर file name तो यहाँ पर आप name भी type कर सकते हैं तो चलिए मैं convert पर click कर देता हूँ तो यहाँ पर आप देख रहे हैं और friends कभी-कभी यहाँ पर add भी आ जाते हैं तो चलिए यहाँ पर मेरा net on है इसलिए यह add आ गया है मैं यहाँ से add को cut कर देता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी ringtone बनकर तयार है तो चलिए यहाँ पर मैं आपको सुना देता हूँ तो friends इस परकार से आप अपने हिसाब से गाने को adjust कर सकते हैं और उसकी उतनी ही ringtone जो है वो निकाल सकते हैं तो friends उम्मीद करता हूँ वीडियो में बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी यदि वीडियो आपको अच्छे लगा तो वीडियो को लाइक कर दें साथ में हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो friends चलता हूँ फिर मिलूँगा अगले किसी वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार